गुड मॉर्निंग बच्चों, good afternoon, good evening, thank you so much बच्चों। चलो बच्चों, आज हम लोग भी आपके साथ जुड़ गए हैं और मैं आपसे शुरू में दो एक मिनट लेना चाहूँगा और एक निवेदन करना चाहूँगा। प्लीज़ इस ज़बरदस्त कॉम्पिटिशन्स को, जो हेल्दी कंपटीशन ऑनलाइन होने जा रहा है बेटे, इसमें पूरा सहयोग करें, सबका स्वागत करें, सबको आमंत्रित करें। ना देखें कोई कम उम्र वाला है, ज़्यादा उम्र वाला है, छोटा अनुभव है, ज़्यादा अनुभव है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सबको इनवाइट करने दो, सबको इनवाइट कीजिए, सबको अपनी ज़बरदस्त स्किल देने का मौका मिलता रहे, तो इससे आपका हेल्दी कंपटीशन होगा जैसा कि अब हो रहा है, राइट। तो इसी वजह से, हालांकि हम लोग भी कुछ लंबे समय से इसी व्यवसाय में <laughs> जुड़े हुए हैं, तो ये टीचिंग प्रोफेशन ही कुछ ऐसा है जहाँ पर एक लंबे समय जुड़ने के बाद भावनात्मक लगाव कुछ ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए हमसे भी नहीं रहा गया बच्चों, तो हमने भी ये ऑनलाइन शुरू कर दिया है अपना। तो अब प्लान के हिसाब से मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर मैं अपनी योजनाएं जो अपने सामने रख रहा हूँ वो ये है कि अभी मैं क्लास 11 से स्टार्ट कर रहा हूँ। एनसीईआरटी के एक एक एक्सरसाइज के क्वेश्चंस बिल्कुल किए जाएंगे, एक भी एग्जाम्पल तक भी इसमें कवर किया जाएगा, कुछ भी नहीं छोड़ा जाएगा बच्चों, राइट। और साथ में कोशिश रहेगी कि मैं 11, 12 और 9th भी शुरू करूं और उनके सबके इंट्रोडक्शन अलग से मैं दूं, और आप ज़रूर इंट्रोडक्शंस को भी अलग समय निकाल करके देखें बेटा, इससे वो ज़्यादा प्रभावी रहेगा बेटे, अगर अच्छा स्कोर वाकई करने हैं तो। चलिए, अब एक शुरुआत करने से पहले एक निवेदन और करना चाहता हूं कि मैं मैं अभी जो ये कर रहा हूं बेटा, ये कुछ टूटा फूटा सामान के साथ कर रहा हूं, कुछ बढ़िया पर्सनैलिटी के साथ कर रहा हूं, तो कुछ आ, कमी पेशी बहुत सी होने वाली है आपके सामने उजागर, तो प्लीज़ उसे एक्सेप्ट कर देना बच्चों। मेरा भी जोश बना रहे और मैं अच्छे से अच्छी वीडियो लाऊं, शायद आप लोगों को वो पसंद आए, काम आए। तो बच्चा लोग चलिए शुरुआत करते हैं, श्री गणेश करते हैं बच्चों। किससे? पहले क्वेश्चन NCERT class 11 exercise 1.1 set से, ठीक है बच्चा। चलिए पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर है आपके सामने, which of the following are sets, justify your answer. दो पार्ट में क्वेश्चन है बेटे, पहले बताना है ये सेट है भी या नहीं, दूसरा उसका कारण देना है बेटे। तो पहले क्वेश्चन को पकड़ लेते हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन है the collection of all months of a year begin with letter J. भाई संसार में ऐसा कौन सा प्राणी है जिसे 12 महीने के नाम ना पता हो? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, नो डाउट, राइट। लेकिन जो इसमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है वो पूछा गया कि जे से शुरू होने वाले हैं, भाई वो भी हमें पता है, यही तो होंगे जे से शुरू होने वाले, जनवरी एंड जून और जुलाई, यही तीन होने वाले हैं भाई, राइट। अब ये आपको बताना है क्या ये सेट है या नहीं। ये है, क्यों है सेट, जल्दी से बता देते हैं उसका रीजन। इसका रीजन होगा बच्चा, या तो ये वेल डिफाइन होगा, राइट, अगर सेट है तो, अगर सेट नहीं है तो नॉट वेल डिफाइन होगा। अब ये सेट वेल डिफाइन क्या बला है बेटे, उसका सिंपल सा ये एक्सप्लेनेशन है कि जब मैंने आपसे ये सवाल पूछा तो आपने आंसर दिया जनवरी, जून और जुलाई। यही जवाब मैं आपसे किसी और व्यक्ति से, सलमान जी से, आमी जी से, कटरीना जी से, किसी भी संसार के व्यक्ति से पूछूंगा तो जवाब कॉमन मिलने वाला है बेटा, जवाब में कोई फर्क आने वाला नहीं है। और जब जवाब में कोई फर्क नहीं आएगा तो उसको ही बोलेंगे बेटा वेल डिफाइंड सेट है। तो ये आंसर आपका रीजन क्या दे रहा है, वेल डिफाइंड सेट है, बस ये रीजन है इसका। अब दूसरा सवाल लेते हैं बेटा, दूसरे से पहले मैं तीसरा ले लेता हूं, इसमें कुछ ज्यादा मजेदार है। ये क्या पूछता है बच्चों, a team of best 11 cricket batsman of the world. आपका बेस्ट बैट्समैन कौन है बताइए जल्दी से। कोहली। क्यों? रन मशीन है। हाँ भाई, सेंचुरियां तो ऐसे लगाता है आलू की तरह, बिल्कुल सही कहा। चलिए, और आपका बताइए, आपका फेवरेट कौन है भाई? रोहित। क्यों पूछो क्यों? सिक्सर, क्या मजेदार खड़े खड़े छक्के मारता है स्टेडियम से बाहर, वाह गुड। और भाई साहब वर्ल्ड कप किसने जिताया? हेलीकॉप्टर शॉट, भूल गए धोनी, क्या जबरदस्त खिलाड़ी, पूरी जबरदस्त उसका एक पैशन उसके अंदर दिखाई देता है। तो भाई क्या हो रहा है ये, मैंने सवाल पूछा एक, मुझे चाहिए आंसर एक, बहुत बेइंसाफी है भाई, तीन तीन चार चार आंसर दे रहे हो, नहीं चलेगा ये। जब भी आंसर आपको एक से ज़्यादा मिलने लग जाए तो आप रिजेक्ट कर देना बच्चा, ये डिफाइन नहीं हो सकता, it is not well defined set. बस यही लिख रहा हूं मैं यहां पर, राइट। आंसर क्या होगा? रोहित नहीं चलेगा, कोहली नहीं चलेगा, अरे इतने सारे आंसर नहीं चाहिए हमें, तो एक ही आंसर चाहिए, इसलिए this is not well defined है।
बिल्कुल अब चलते हैं बेटे सेकंड क्वेश्चन के अंदर। अब आपने करना क्या है, अब आप सोचोगे सर आप ये तो हमने बोल दिया वेल डिफाइन और डिफाइन तो समझ में आ गया है, थोड़ा सा टाइम देने दो बेटा, आधा मिनट और, उसके बाद हमारी स्पीड से चलेगी गाड़ी, राइट। अब देखो वर्ड पकड़ना है हर सेट के अंदर। ये वर्ड क्या है कि जो आपको बताएगा एक्चुअली वेल डिफाइन है या नॉट वेल डिफाइन। ये वर्ड है ना बेस्ट, ये इसका नॉट वेल डिफाइंड कारण है। जब भी किसी की प्रॉपर्टी क्वालिटी आ जाए, बेस्ट कौन है, पुअर कौन है, रिच कौन है, इंटेलिजेंट कौन है, डेंजरस कौन है, अरे भाई ये क्वालिटी मैं कैसे डिफाइन करूं कि यही बेस्ट होगा, नहीं चलेगा बेटे। इसीलिए जब भी क्वालिटी आ जाए ये बेस्ट वगैरह वर्ड तो रिजेक्ट कर देने का। तो इसीलिए इस वाले क्वेश्चंस के अंदर भी हम सबसे पहले देखते हैं क्या, टैलेंटेड, मोस्ट टैलेंटेड वर्ड जो है ना उसे अंडरलाइन कर लो बेटा, यही बताने वाला है कि ये मोस्ट, ये वेल डिफाइंड सेट है या नॉट वेल डिफाइंड सेट। क्योंकि अभी टैलेंटेड की बात हुई, फिर प्रॉपर्टी की बात हो गई, अरे कौन टैलेंटेड होगा, फिर वही बेस्ट वाली बात आ जाती है। इसलिए जब भी क्वालिटी की बात आती है तो रिजेक्ट करने का, इसको भी रिजेक्ट कर देते हैं भाई, not well defined because of talent. तो टैलेंट वर्ड जो है ना ये आपको कंफ्यूजन करेगा, यही आपको क्या बताता है, क्वेश्चंस को वेरी करता है, आंसर्स को, आई मीन आंसर्स को ये वेरी करता है, राइट। चलिए अब हमें ये भी समझ में आ गया होगा बेटे काफी हद तक नॉट वेल डिफाइन और वेल डिफाइंड। चलिए बेटा आप तीस चौथा क्वेश्चन लेते हैं, collection of all boys in your school. बताओ बच्चों ये वेल डिफाइन है या नॉट वेल डिफाइन? यस, बिल्कुल सही कहा बेटा, ये वेल डिफाइन है। लेकिन कैसे पता चला? कोई वर्ड है इसमें, अंडरलाइन कर सकते हैं आप? मैं करके दिखाता हूं बेटा, ये देखो योर school. अब आपसे पूछा जा रहा है collection of boys of your class, तो जब मैं योर क्लास बोलता हूं तो तुम्हारी क्लास के सारे बच्चों के नाम बताओ, तो आप अपनी क्लास से किसी बच्चे से पूछो आंसर सेम रहने वाला है। लेकिन अगर मैं इसको हटा दूं, योर नहीं लगाऊं, मैं पूछूं बॉयज ऑफ school, कौन सा school? Ram public school, Sita public school, Laxman public school, अरे भाई कितने सारे नाम तो बताया नहीं है, तो मैं बॉयज के नाम भी डेफिनेटली अलग-अलग बताऊंगा ना। ये जो है ना योर, इसने बड़ा अच्छा काम किया है बच्चा, इसी ने इसको बचा लिया वेल डिफाइन होने से, वरना हाँ नॉट वेल डिफाइन हो जाता है। तो बच्चा ये वेल डिफाइंड सेट हो गया, राइट। चलिए अब चलते हैं बच्चे कलेक्शन ऑफ नेचुरल नंबर्स। अरे बच्चा लोग जब भी नंबर की बात हो जाए, चाहे कोई सा भी नंबर हो, positive number, negative integer, rational number, irrational number, अरे जो मर्जी नंबर हो, पीछे का हो, आगे का हो, बीच में हो, ज्यादा हो, कम हो, सब वेल डिफाइन होंगे, क्योंकि पता है हमें, इसलिए आपको इसका ध्यान देना है बेटा। नंबर होता ही बिल्कुल टाइम ही नहीं लगाने का, तो ये भी हमारा वेल डिफाइन हो ही गवा बच्चा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं बेटा। The collection of novels written by Munshi Premchand ji. अरे मुंशी प्रेमचंद जी ने जो नॉवेल्स लिखे हैं वो गिनती के ही तो होंगे, दस बीस तीस पचास सौ। आप, आप लिखोगे तो आप भी वो नॉवल लिखोगे, आपको पता ही होगा, तो वेल डिफाइन है बेटा। अगर मैं इस मुंशी प्रेमचंद को हटा दूं, राइट, तो ये वर्ड अगर मैं हटा दूं तो नॉवेल्स बताओ जो लिखे गए यार, कौन से नावल बताऊं, चेतन भगत जी ने लिखे हैं, खुशवंत सिंह के नावल बताऊं या मुंशी जी के नावल बताऊं, तो ये मेरा कंफ्यूजन हो जाता और आंसर बहुत सारे मिल जाते, मगर बचाया किसने? मुंशी प्रेमचंद जी ने। इसे अंडरलाइन कर लो बेटा और यहाँ पे लिख दो वेल डिफाइंड सेट, राइट।